आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। प्रदेश में दो करोड़ रुपए का वार्षिक व्यवसाय करने वाले टोल नाकों के संचालन की जिम्मेदारी महिला आजीविका स्व सहायता समूहों को सौंपी जाएगी। राज्य के नगरीय निकायों के सत्रह हजार पेंशनर्स की महँगाई राहत में पांच प्रतिशत की वृद्धि। प्रारंभिक शिक्षा रैंकिंग में छिंदवाड़ा जिला पहले स्थान पर, बालाघाट, सिवनी, छतरपुर भी शीर्ष दस जिलों में शामिल। और हॉकी में पाकिस्तान को चार शून्य से हराकर भारत एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी के सेमीफाइनल में। अब समाचार विस्तार से। प्रदेश में महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए दो करोड़ रुपए का वार्षिक व्यवसाय करने वाले टोल नाकों के संचालन की जिम्मेदारी महिला आजीविका स्व सहायता समूह को सौंपी जाएगी। ये घोषणा कल मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने अनूपपुर जिले के ग्राम पोटकी में खटिया चौपाल में जनसंवाद के दौरान की। ग्रामीणजन, बैगा समुदाय के लोग, महिलाएँ और मुख्यमंत्री लाडली बहना सेना के सदस्य, स्व सहायता समूह की महिलाएँ, ग्रामीण पेशा मोबिलाइजर, जनसेवा मित्रों और महाविद्यालयीन विद्यार्थियों ने इस संवाद में हिस्सा लिया। श्री चौहान ने अनूपपुर दौरे के दौरान तीन सौ दस करोड़ पैंसठ लाख रुपए लागत के विकास कार्यों का लोकार्पण और शिलान्यास किया। प्रदेश के नगरीय निकायों के सातवें वेतनमान अनुसार पेंशन प्राप्त कर रहे सत्रह हजार पेंशनर्स की महँगाई राहत में पांच प्रतिशत की वृद्धि कर दी गई है। इससे पेंशनर्स को हर महीने न्यूनतम चार सौ से चार हजार रुपये तक का फायदा होगा। महँगाई राहत में की गई वृद्धि का भुगतान पेंशनर्स को इस साल एक जुलाई से किया जाएगा और माह अगस्त में ही रक्षाबंधन के पूर्व ही पेंशनर्स को एक महीने की बढ़ी हुई महँगाई राहत राशि के एरियर्स का भुगतान भी किया जाएगा। नगरीय निकायों के पेंशनर्स को एक अक्टूबर दो हजार बाईस से तैंतीस प्रतिशत महँगाई राहत मिल रही थी, जिससे जिसमें पांच प्रतिशत वृद्धि किए जाने के परिणाम स्वरूप अब कुल महँगाई राहत अड़तीस प्रतिशत हो गई है। इसी प्रकार नगरीय निकायों के जिन पेंशनर्स को छठवें वेतनमान अनुसार पेंशन मिल रही थी, उनकी महँगाई राहत में भी ग्यारह प्रतिशत की वृद्धि की गई है। इससे उनकी महँगाई राहत राशि भी दो सौ एक प्रतिशत से बढ़कर दो सौ बारह प्रतिशत हो गई है। केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा है कि digital personal data protection bill से हर नागरिक का निजी डेटा डिजिटल डोमेन में सुरक्षित रहेगा।
ये विधेयक कल संसद से पारित हो गया। नईदिल्ली में श्री वैष्णव ने कहा कि डिजिटल दुनिया अब अधिक सुरक्षित, अधिक भरोसेमंद हो जाएगी और इसका आम नागरिकों के जीवन पर अहम प्रभाव पड़ेगा। उन्होंने कहा कि आज 140 करोड़ देशवासी इस डिजिटल यात्रा का हिस्सा है जिसे प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने 2015 में शुरू किया था। संसद ने अनुसंधान राष्ट्रीय शोध फाउंडेशन विधेयक 2023 सहित तीन विधेयक पारित कर दिए हैं। राज्यसभा ने इन तीनों विधेयकों को कल स्वीकृति दी। लोकसभा इन्हें पहले ही पारित कर चुकी है। अनुसंधान राष्ट्रीय शोध फाउंडेशन विधेयक का उद्देश्य गणित, विज्ञान, इंजीनियरिंग और प्रौद्योगिकी तथा पर्यावरण और पृथ्वी विज्ञान सहित प्राकृतिक विज्ञान के क्षेत्र में अनुसंधान, नवाचार और उद्यमिता के लिए महत्वपूर्ण उच्च स्तरीय मार्गदर्शन प्रदान करने के लिए अनुसंधान राष्ट्रीय शोध फाउंडेशन की स्थापना करना है। भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास आज तीसरे द्विमासिक मौद्रिक नीति वक्तव्य की घोषणा करेंगे। विशेषज्ञों का मानना है कि बढ़ती मुद्रास्फीति, विशेषकर खाद्य मुद्रास्फीति को देखते हुए और विकास की गति को जारी रखने के लिए पैनल यथास्थिति बरकरार रखेगा। आरबीआई ने अपनी पिछली दो नीतिगत घोषणाओं में रेपो दर को छह दशमलव पांच प्रतिशत पर अपरिवर्तित रखा है।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR न्यूज़ भोपाल पेज पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot com पर या ए I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद बुलेटिन में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। प्रदेश सरकार ने प्रारंभिक शिक्षा में सभी बावन जिलों का सत्र 2022-23 का रिपोर्ट कार्ड और उनकी रैंकिंग जारी की है। रैंकिंग में छिंदवाड़ा जिला प्रथम और बालाघाट, सिवनी, छतरपुर, शाजापुर, दमोह, नरसिंहपुर, नीमच, डिंडौरी और सीहोर जिले क्रमशः प्रदेश में टॉप टेन में सबसे ऊपर रहे। इस अवसर पर स्कूल शिक्षा राज्य मंत्री इंदर सिंह परमार ने पूरे शैक्षणिक सत्र 2022-23 में संपादित गतिविधियों और उपलब्धियों के आधार पर टॉप टेन में आए जिलों को बधाई दी और रैंकिंग में पिछड़े जिलों को बेहतर कार्य योजना के साथ काम करने को कहा। रीवा में आज राज्य स्तरीय कार्यक्रम में लाडली बहनों के खातों में मासिक आर्थिक सहायता राशि अंतरित की जाएगी। इस कार्यक्रम से सभी जिलों की ग्राम पंचायतें और वार्ड वर्चुअली जुड़ेंगे। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान इस कार्यक्रम में एक सौ तिरपन करोड़ रुपए के निर्माण कार्यों का लोकार्पण और शिलान्यास करेंगे। श्री चौहान जनदर्शन यात्रा के दौरान समाज के विभिन्न वर्गों से मुलाकात भी करेंगे।
केंद्रीय संचार ब्यूरो की प्रदेश की विभिन्न इकाइयों द्वारा आजादी के अमृत महोत्सव के तहत मेरी माटी मेरा देश अभियान के अंतर्गत विविध कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। इसके अंतर्गत केंद्रीय संचार ब्यूरो द्वारा इंदौर में 22 से 24 अगस्त और रायसेन में 23 से 25 अगस्त तक एकीकृत संचार आउटरीच कार्यक्रमों के आयोजन किए जा रहे हैं। इसके अलावा कई कार्यक्रम भी आयोजित किए जाएंगे। उधर इंदौर जिले की सभी तीन सौ चौंतीस ग्राम पंचायतों में वीरों की स्मृति में स्मारक स्थापित हुए। हरदा में कृषि मंत्री कमल पटेल ने ग्राम रातातलाई के शासकीय माध्यमिक विद्यालय में ध्वजारोहण कर विद्यार्थियों को पंच प्रण की शपथ दिलाई। बैतूल जिले के प्रभात पट्टन, मुलताई और खड़ला में भी कार्यक्रम आयोजित किए गए। छतरपुर में पुलिस लाइन स्मारक स्थल पर पुष्प चक्र अर्पित कर अमर शहीदों को नमन करते हुए वसुधा वाटिका में फलदार पौधरोपण कर अभियान का शुभारंभ किया गया। सतना में अमर शहीदों, स्वतंत्रता सेनानियों, सुरक्षा बलों के शहीद जवानों की याद में शिलाफलक में का लोकार्पण हुआ। ग्वालियर में आम लोगों ने हाथों में राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा थामकर पूरे जोश के साथ इस अभियान में भाग लिया। शाजापुर में विभिन्न प्रतियोगिताएं आयोजित की गई जिसमें पंद्रह से उनतीस वर्ष आयु के लगभग दो सौ युवा प्रतिभागियों ने हिस्सा लिया। डिंडौरी, गुना, खंडवा सहित अन्य जिलों में भी कार्यक्रम आयोजित किए गए। हॉकी में भारत ने ग्रुप चरण के अंतिम मैच में पाकिस्तान को चार शून्य से हराकर एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी के सेमीफाइनल में प्रवेश किया। भारतीय कप्तान हरमनप्रीत सिंह ने दो जबकि जुगराज और मनदीप ने एक एक गोल किया। भारत अब चार जीत और एक ड्रॉ के बाद तेरह अंकों के साथ शीर्ष पर है जबकि पाकिस्तान टूर्नामेंट से बाहर हो गया है। सेमीफाइनल में भारत का मुकाबला जापान से होगा। अब कुछ समाचार संक्षेप में। कर्नाटक के राज्यपाल थावरचंद गहलोत आज आगरमालवा जिले के दौरे पर रहेंगे। छतरपुर में जिला निर्वाचन अधिकारी ने मतदाता सूची के द्वितीय विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण के अंतर्गत कल राजनगर ब्लॉक के ग्राम पाय में मतदान केन्द्र का औचक निरीक्षण किया। मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना के अंतर्गत रीवा जिले के तीर्थ यात्रियों को लेकर आठ सितंबर को रामेश्वरम तीर्थ दर्शन के लिए ट्रेन रवाना होगी। छिंदवाड़ा में मूर्तिकारों ने जिला अध्यक्ष को ज्ञापन सौंपते हुए पीओपी की मूर्तियों के निर्माण और विक्रय पर रोक लगाने की मांग की। पन्ना जिले में लोकायुक्त पुलिस ने रैपरा में पदस्थ पटवारी राम अवतार वर्मा और कंप्यूटर ऑपरेटर भागीरथ सेन को अट्ठारह हजार रुपये की रिश्वत लेने के आरोप में पकड़ा है। डिंडौरी जिले में विकास पर्व के पच्चीसवें दिन चौदह लाख रुपए के निर्माण कार्यों का भूमि पूजन और लोकार्पण किया गया। खंडवा जिले में विश्व आदिवासी दिवस उत्साह के साथ मनाया गया। आदिवासी ग्राम खालवा में मुख्य आयोजन हुआ। और शिवपुरी जिले में प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंतर्गत इस वर्ष भी खरीफ 2023 में अऋणी कृषकों के फसल बीमा कराए जा रहे हैं। बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। इजाजत दीजिए। नमस्कार।